पानिपत से बड़ी खबर आपको बताते हैं जहाँ पर एक महिला को गोली मारी गई है यह बड़ी खबर पानिपत से जहाँ पर महिला को गोली मारी गई है और साथी आपको यह भी बता दे कि नकापोश बदमाशों ने गोली मारी है महिला को पानिपत से यह हम खबर है पीर हालत में अस्पताल में भरती है इलाज महिला का जारी है और गोली मारने की कारणों का भी तक खुलासा नहीं हो पाया है कि आखिरकार वो वजह क्या रही जिस वजह से महिला को इस गोली का शिकार होना पड़ा फिलाल मामले दर्ज कर लिया गया है मामले की जांच में पुलस जूटी है जानने की कोशिश कर रही है कि आखिरकार वजह क्या कुछ रही जो महिला को गोली मारी कई पाने पत से यहां खबर आपको बता रहे हैं जहां पर कुछ नकापोश बदमाशू ने एक महिला को गोली मारी जिससे वो गंभी रूप से घाल हो गई है और फिलाल अस्पताल में भरती करा दिया गया है पती के साथ गोहाना जा रही थी यह महिला जिस दुरा गोली मारी कई और फिलाल महिला को गंभी रालत में अस्पताल में भरती करा दिया गया है जहां पर महिला का इलाज जारी है और साथ ही आपको इभी बता दे कि गोली मारने की वज़ा क्या कुछ थी अभी तक साफ नहीं हो पाया है। नकाप बंदमाशके और कौन थी वो ळोग जिन्होंने महिला को गोली मारी है। आपको बताते हैं पती के साथ गोहाना ये महीला जा रही थी जिस दुरान इस गोली का शिकार उसे होना पड़ा कर दो गोली पती के सायर जिए होई बताथ कि इस दूएचराईख क स्थापी।